अबे अब कछु नहीं होना है, अब रोना ही रोना है। भाई काय के लिए भाई तुम रोज रोज ये ढोंग ढप्पान करते हो? अबे रोज रोज ये पंचायतें जोड़ने से काम ना चलता। बाकी भाई हम तो ये कहते हैं किसी का कुछ भी ना होगा, भाई सबका ऐसा कर देंगे काम लोल। बाकी हमारी तुम सोचो तो भाई हमारा तो साफ कहना है, एक दो मैच हारने से हमारी किस्मत थोड़ी बदल जाएगी। भाई भैया आईपीएल तो हम ही जीतेंगे इस बार। नाम है हमारा sanju samson और इस आईपीएल को जीतने के लिए तुम लोग मत लो कोई भी टेंशन। अबे संजू भाई यार भैया तुम जीत जाओगे तो हमारा का यूं ही जलवा हो रहा है। वह भाई हम क्या ऐसे ही फोकट में लाइन में लगे हैं? वह जलवा हमारा भी हो रहा है। और भाई हम तो ये कहते तुम्हारे पास है क्या जो तुम ही आईपीएल जीत जाओगे? भाई हमको पूछ लो भाई, हमारे पास दो दो काली शक्तियां हैं, आंद्रे रसल, सुनील नरेन। भाई हमारा जलवा ऊंचे लेवल का रहेगा इस बार। kkr सबकी होगी एकदम खटिया खड़ी, क्योंकि kkr की टीम है सबसे बड़ी। अबे जाओ जाओ अय्यर, कुछ भी ना होना जाना। बे भाई तुम्हारे पास दो काली शक्तियां हैं तो हम क्या ऐसे ही बैठे हैं? दो काली शक्तियां हमारे पास भी है, सिमरोन हेटमायर और रोमेन पोवेल। भाई तुम्हारी तो भाई हवा सी निकल जाएगी। इस बार हम ही जलवा करेंगे भाई, चाहे तुम कितना भी जोर लगा लो। भाई कोई नहीं है टक्कर में, मत पड़ो हमारे चक्कर में, समझे? अबे डट जाओ भैया डट जाओ। अबे आईपीएल के बीच में क्यों बन रहे हो बड़ी अम्मा? हम भी बीच में हैं जो फाड़ सकते हैं तुम्हारा पजामा। भाई तुम ही तुम हो जो तुम जीत जाओगे, हम जीत जाएंगे। बकवास पे बकवास करे जा रहे हो। भाई हमारा भी जलवा ऊंचे लेवल का है। वैसे भी अब तो हमारे अंदर गुस्सा भी भरी है भाई, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए सिलेक्शन ना हुआ है। वह भाई अब तो और तगड़ी तबाही मचेगी इस बार अपनी सरकार। वह जलवा यूपी वालों का ही रहेगा। वह ऐसा कर देंगे भाई, खटिया खड़ी बिस्तरा गोल, और हमारी टीम के आगे तुम सारे लोग हो ढोल, समझे? अरे वाह भाई वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। भाई हम तो ये कहता हूँ, हैदराबाद का कप्तान हूँ, लंबी लंबी फेंकने की आदत नहीं है। तुम्हारी तरह लंबी लंबी फेंकने पे उतर जाऊं तो पूरे आसमान को जमीन में मिला दूं, जमीन को आसमान में मिला दूं। भाई हम वो हैं जो कभी भी किसी भी स्थिति में मैच जीत सकते हैं, किसी भी टीम को आंखें बंद करके पीट सकते हैं। इसीलिए तुम लोग छोड़ दो चिंता, क्योंकि इस बार का आईपीएल हम जीत सकते हैं, समझे? हाँ हाँ समझ गए समझ गए भैया, पैंट कमीज। भाई इसका मतलब ये है कि तुम लोगों को अपनी अपनी पड़ने लगी है। भाई मतलब हमारी कोई इज्जत न रही आईपीएल में। तुमको ऐसा लग रहा होगा कि हम बिल्कुल बाहर हो गए। भाई भैया अभी हम आईपीएल से बाहर ना हुए हैं, जब तक डटे हैं यूं ही डटे रहेंगे और तुम लोगों के पजामे हमको देखकर अपने आप फटे रहेंगे। वह ऐसा हो जाएगा भाई काम लोल। अभी तुमने धोनी को हल्के में ले लिया है। भाई नाम है हमारा महेंद्र सिंह धोनी और आईपीएल के फाइनल में पहुंच गए तो अच्छी अच्छी पीठ को पीठ में मार देंगे तीन चार कोहनी। भाई तुम लोगों की पीठ ऐसी हो जाएगी लाल मारे कोहनी के भैया। भाई जलवा अपना ऊंचे लेवल का रहता है, अच्छे अच्छों की करते हैं कूटम पेलम खूब कुटाई, और हमने अच्छी अच्छी टीमें अपने चमत्कार से लुल बनाई, समझी। अरे किसका जलवा होगा ये तो वक्त बताएगा। हमको ऐसा लग रहा है काले से हमेशा काला ही टकराएगा। अरे काली शक्तियों से काली शक्तियां ही टकराएंगी, और काली शक्तियां दो कलकत्ता के पास हैं, दो हमारे पास। तो हम तो भाई यही सोचते भाई हमारा ही होगा फाइनल। बाकी दोस्तों भाई तुम बताओ कौन कौन सी टीमें फाइनल में पहुंच सकती हैं और कौन सी टीम फाइनल जीत सकती है, कमेंट में बताना और वीडियो को लाइक करके शेयर करना भूल मत जाना, ठीक है।